Optics and light in mirror, reflection of mirror, numerical problem. Good morning friends, I am Manish Kumar Tiwari from the Brilliant Tutorials. My tutorials is belongs to CBSE and Bihar board 3rd to 12th.
हम लोगों ने पिछले वीडियो में यहाँ तक पढ़ा था mirror formula one by F equal to one by V plus one by U, जहाँ एफ फोकस डिस्टेंस को इंडिकेट करता था, you object distance को इंडिकेट करता था, we image distance को इंडिकेट करता था। हमने इस पिक्चर के संबंध में भी फार्मूला पढ़ा था। मैंने एक अदर फार्मूला को बताया था one by F equal to two by R equal to one by V plus one by U. अब मैग्निफिकेशन के फार्मूला को हमने पढ़ा था height of image by height of object means H dash by H, otherwise M equals to M equal to minus V by U. और हमने इसके आगे SignConvention को भी पढ़ा था कि यदि हम मिरर में लेंगे तो मिरर का जो ओरिजिन पॉइंट होता है वही आपका पोल कहलाता है। पोल के आपके लेफ्ट साइड का जो पार्ट होता है निगेटिव होता है, राइट साइड का जो पार्ट होता है वो आपका पॉजिटिव होता है। अपर वैल्यू जो होता है वो पॉजिटिव होता है और लोअर वैल्यू जो होता है निगेटिव होता है। अब हम लोग इसी से संबंधित न्यूमेरिकल्स पॉइंट को देखेंगे। फर्स्ट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के अनुसार चलते हैं और हम लोग जानते हैं ये आपका दिया हुआ है कनकेव मिरर। कनकेव मिरर के सामने जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ आपका ए बी है, यहाँ से मिरर की ओर रे निकलती है और ये लेफ्ट टू राइट ट्रेवल करता है। हम जानते हैं कि राइट पार्ट का जो पोर्शन होता है वो पॉजिटिव होता है, इधर का जो पोर्शन होता है निगेटिव होता है। नीचे की ओर हम बढ़ेंगे तो ये भी निगेटिव होगा, ऊपर की ओर जाएंगे तो ये हमारा पॉजिटिव होगा। इसलिए हम पोल से ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस मेजर करेंगे उसका वैल्यू you होगा। मान लिया कि इसका डिस्टेंस 500 सेंटीमीटर दिया गया है और फोकल का जो वैल्यू है वो आपका दिया हुआ 40 सेंटीमीटर। इसी प्रकार पोल से जो इमेज बन रहा है इसका जो डिस्टेंस होगा वो आपका भी होगा। इसलिए मैं इसे मानूंगा कि ये जो आपका बन रहा है वो आपका 60 सेंटीमीटर का बन रहा है, ऐसा भी हो सकता है। अब यदि मान लिया जाए कि मेरे को दो चीज़ दिया हुआ है, मेरे को दो चीज़ दिया हुआ है कि एफ है और वी है और यू नहीं दिया गया है, तो मैं क्या करूँगा? क्योंकि वो डाउटेबल है कि माइनस फाइव हंड्रेड है या फिफ्टी है, मैं इसे डाउट के रूप में जानता हूँ, तब मैं इसे क्या कर पाऊँगा? तब तो मैं इसे ये नहीं लिख पाऊँगा, ये मैं नहीं लिख पाऊँगा, क्योंकि मुझे दो चीज़ यदि मालूम होगा तभी मैं तीसरे चीज़ को फॉलो कर पाऊँगा। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यह मिरर फार्मूला जो होता है वो आपका होता है one by F equals to one by V plus one by U होता है। अब मेरे को दिया हुआ है।
The Brilliant Tutorials CBSE and 3rd to 12th Amarpura Road, Naubatpur Lock Patna 8 lakh 1109.
F का वैल्यू, तो ये जो आपका होगा पोल के इस साइड का है तो ये आपका निगेटिव वैल्यू होगा, ये भी इसका इस साइड का पार्ट है तो ये भी निगेटिव होगा। तो मैं इसका वैल्यू रखूँगा तो माइनस फोर्टी सेंटीमीटर होगा और यहाँ पर जो वैल्यू होगा वो भी आपका भी का वैल्यू कितना दिया हुआ है तो माइनस सिक्सटी दिया हुआ है, प्लस वन बाई यू होगा। अब मैं यू को निकालूंगा इसलिए इसको इस साइड में ले आऊँगा और ये टर्म जो है निगेटिव है, यदि इस साइड में आएगा तो पॉजिटिव होगा, तो हो जाएगा आपका वन बाई सिक्सटी, बट इसका जो वैल्यू होगा वन बाई फोर्टी होगा, तो इधर बच जाएगा वन बाई यू. अब मैं जब लूँगा तो दोनों का एलसीएम मैं लूँगा तो वन हंड्रेड ट्वेंटी होगा। सिक्सटी का टेबल कितनी बार पढ़ा जाए कि वन हंड्रेड ट्वेंटी है, तो आप जानोगे कि टू टाइम्स पढ़ा जाएगा, तो मैं टू से गुना करूँगा तो टू वन जा टू होगा। बट फोर्टी का टेबल कितनी टाइम्स पढ़ा जाए कि वन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाए, तो इसका आपको जवाब मिलेगा थ्री टाइम्स। अब थ्री से यदि मैं गुना करूँगा तो थ्री वन जा थ्री होगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा वन बाई यू. अब मैं माइनस करूँगा तो minus one by one hundred twenty होगा और ये वन बाई यू होगा। अब मैं दोनों को रेसिप्रोकल करता हूँ, पलट देता हूँ, इसलिए मुझे जो मिलेगा वो मुझे मिलेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर। अतः ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो होगा आपका, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसे हम लोग यू के द्वारा दिखाते हैं, तो object distance U equal to minus one by twenty, one hundred twenty centimetre होगा। और हम लोग दूसरे प्रॉब्लम में चलेंगे जो कनकेव मिरर में ही है। यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्ट से पोल के बीच का जो डिस्टेंस है वो दिया हुआ है, मीन्स ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ पर 90 सेंटीमीटर। आप चूँकि हम जानते हैं कि पोल के इस साइड का जो पोर्शन होता है लेफ्ट साइड का वो निगेटिव होता है, इसलिए ये जो चार्ज लगेगा ये निगेटिव चार्ज को ढोएगा। इसी प्रकार आपका पोल से जो इमेज बन रहा है इसका भी डिस्टेंस मेरे को 50 सेंटीमीटर दिया है, चूँकि यह भी पोल के लेफ्ट साइड का पोर्शन है इसलिए यहाँ पर भी माइनस लगेगा। इस प्रकार मैं जान पा रहा हूँ कि मेरे को दो पॉइंट दिया हुआ है, object distance means minus ninety centimetre दिया गया है, जबकि यहाँ पर इमेज डिस्टेंस जिसको हम भी के द्वारा इंडिकेट करते हैं यह भी आपका 50 सेंटीमीटर दिया गया। अब मेरे को फोकस नहीं दिया गया तो फोकस इक्वल्स टू वाट। अब मैं मिरर फार्मूला से चलूँगा तो मिरर फार्मूला आपका होता है one by F equals to one by U plus one by V होता है। अब मैं जब निकालूंगा तो वन बाई एफ का one by F, one by U, U का वैल्यू मेरे को दिया हुआ है माइनस नाइन्टी प्लस का प्लस वन बाई भी का वैल्यू दिया हुआ है मेरे को फिफ्टी। यदि मैं दोनों को सॉल्व करूँगा तो आपका जो एलसीएम होगा वो आपका माइनस फोर फिफ्टी होगा। अब मुझे को इस टेबल का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे फोर फिफ्टी के इक्वल्स हो जाए फाइव टाइम्स, मीन्स मैं फाइव से गुना करूँगा। अब इसी प्रकार यदि फिफ्टी आता है तो मैं कितनी बार पढ़ूँगा कि फोर फिफ्टी आ जाए तो नाइन टाइम्स, तो नाइन वन ज़ा नाइन हो जाएगा। आप माइनस को ऊपर में ले लो या नीचे में ले लो, उससे कोई अंतर नहीं होता है। अब मैं इसे सॉल्व करूँगा तो आपको पता चलेगा कि इसका जो वैल्यू आया है वो आपका फोर्टीन बाई माइनस फोर फिफ्टी के बराबर आया। अब जब मैं इसे रोटेट करूँगा तो मेरे को पता चलेगा कि एफ़ का जो वैल्यू होगा वो आएगा फोर फिफ्टी और बाई आपका फोर्टीन सेंटीमीटर आएगा। और आप इसे अपना सॉल्व करके लिख लो कि आप कितना लाए हो। यही आपका जो वैल्यू होगा वो निगेटिव में आएगा। ये मेरे को बताता है कि ये पोल के इसी साइड में बनेगा और मैं जानता हूँ कि ये निगेटिव होगा। जब निगेटिव होगा तो मैं बोल सकता हूँ कि जो इमेज बनेगा वही आपका रियल होगा। आप इसे सॉल्व कर ले। अब हम लोग का तीसरा एग्जाम्पल होगा। इसमें मैंने एक कन्वेक्स मिरर को लिया है। कन्वेक्स मिरर का ये जो आपका पोर्शन, ये आपका रंगीन है। इसके लेफ्ट साइड में एक ऑब्जेक्ट रखा गया है। चूँकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हम यू के द्वारा इंडिकेट करते हैं और मेरे को दिया हुआ है कि ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है वो हंड्रेड सेंटीमीटर, चूँकि ये लेफ्ट साइड में है और मैं जानता हूँ कि इस साइड का जो पोर्शन होता है उसके डिस्टेंस को हम निगेटिव ट्रैवल करते हैं, जबकि इसके राइट पोर्शन का भाग दिया हुआ है, पुल के राइट साइड का जो भाग होता है वो पॉजिटिव होता है, इसलिए मैं इसे पॉजिटिव में लूँगा। अब यहाँ पर मेरे को दो चीज़ दिया हुआ है, एक दिया है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मतलब कि यू, यू इक्वल टू आपका हो गया माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर, जबकि दूसरा जो है वो आपका फोकल है, तो फोकल डिस्टेंस जो हो गया, फोकस डिस्टेंस वो पॉजिटिव होगा तो ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा। इस प्रकार हम जान पाए हैं कि जो इमेज डिस्टेंस होगा V, V equal to what, कहने का मतलब कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो इमेज होगा यही आपको निकालना है। अब हम जानते हैं कि मिरर फार्मूला जो होता है वो आपका one by F equal to one by V plus one by U होता है। चूँकि अब मेरे को चाहिए क्या, तो भी का वैल्यू चाहिए, इसलिए मेरे को भी को एक साइड करना होगा। तो वन बाई एफ ये पॉजिटिव है आपका, इधर आएगा तो निगेटिव हो जाएगा, तो one by U equals to one by V होगा। अब मैं जब लिखूँगा तो वन बाई एफ, एफ का जो वैल्यू है वो आपका ट्वेंटी हो जाएगा, निगेटिव का negative one by U, U बोले तो कितना हंड्रेड सेंटीमीटर, तो यहाँ पर मैं रखूँगा माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर और वन बाई भी लिखूँगा। अब मैं जब लिखूँगा तो इसे लिखूँगा वन बाई ट्वेंटी, और मैं जानता हूँ कि माइनस माइनस क्या होगा, plus one by hundred equals to one by V होगा। अब मैं दोनों का एलसीएम लूँगा तो आपका हंड्रेड आएगा। ट्वेंटी का टेबल कितनी बार पढ़ा जाए कि हंड्रेड आए तो फाइव टाइम्स, तो फाइव वन जा क्या होगा फाइव, प्लस हंड्रेड का टेबल कितनी बार पढ़ा जाए कि हंड्रेड आ जाए तो वन टाइम्स, वन में वन से गुना करूँगा तो वन होगा, equal to one by V होगा। मेरे को जब यहाँ पर लिखूँगा तो आ जाएगा आपका सिक्सटी बाई हंड्रेड equal to one by V होगा। अब मैं दोबारा से यदि ट्राई करूं तो वन बाई we equals to आपको काट छाट के जो आंसर आएगा वो थ्री बाई फिफ्टी आएगा। मैं रोटेट करूंगा, रोटेट करने पर इसका वैल्यू पता चल जाएगा कि जो बनेगा वो आपका फिफ्टी बाई थ्री के बराबर होगा, जो sixteen point three three dot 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 centimetre में आएगा। चूँकि सेंटीमीटर का जो पोजीशन होता है जनरली एक प्लेस पर लिखा जाता है, इसलिए जब भी मैं लिखूँगा तो 16.3 सेंटीमीटर को लिखूँगा। ये चूँकि प्लस में है तो प्लस डिस्टेंस ये मेरे को बताता है कि ये मिरर के राइट साइड में बनाया जाएगा और जो मिरर के राइट साइड में बनाया जाता है उसका वैल्यू पॉजिटिव होता है। इसी प्रकार कुछ क्वेश्चन और भी है, आप उसे खुद से सॉल्व कर लें, इसे लिखें और बनाएं। मैं इसे अगले वीडियो में देखूंगा और बताऊंगा।